Hello everyone and welcome back. आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Indian Polity का पार्ट 19th, यानी कि इससे पहले 18 पार्ट और आ चुके हैं। ये पॉलिटी की जो सीरीज़ है एकदम बिल्कुल स्टार्टिंग से है कि जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना था, और इस सीरीज़ में मैं पूरी पॉलिटी कंप्लीट करवाऊंगा, तो मेक श्योर कि आप लोग फर्स्ट पार्ट से देखना शुरू करें। आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे Finance Commission के बारे में और Planning Commission के बारे में, यानी कि दो हमारे जो मेन टॉपिक रहेंगे आज की वीडियो के। तो ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। और आप लोग ये हैशटैग भी यूज़ कर सकते हैं मेरी और वीडियोस देखने के लिए भी। तो लास्ट वीडियो में, क्योंकि अब ये जो है एक तरह से रिवाज है कि लास्ट जो वीडियो होगी उसमें हम बिल्कुल एंड में क्वेश्चन छोड़ देंगे जो कि नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको लास्ट वीडियो के एंड में पूछा था कि which of the following recommend the principle for sharing of revenue among union and state, यानी कि इनमें से कौन से ऑप्शन दिए गए हैं जो रेकमेंड करता है कि रेवेन्यू का जो रिकमेंडेशन होगा यूनियन और स्टेट में, यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन होगा कि सेंटर को कितना मिलेगा और स्टेट को कितना परसेंटेज मिलेगा, ये कौन डिसाइड करता है। तो ये डिसाइड करता है भाई साहब Finance Commission, option number A. ये छत्तीसगढ़ के PCS 2003 में क्वेश्चन आ चुका है। बेसिकली क्या है कि जितने भी क्वेश्चन मैं डिस्कस करता हूँ ना, वो किसी ना किसी स्टेट PCS या आईएएस में पूछे ही गए हैं, और मैं ट्राई करता हूँ कि जितने डिफरेंट एक्सपेक्ट बनते हैं उसके वो भी बता दूँ, ताकि एग्जाम में आपको अगर घुमा फिरा के भी क्वेश्चन आए तो आप उसका आंसर ईजिली कर पाओ। अब थोड़ा वो जान लेते हैं Finance Commission के बारे में, like what Finance Commission does. Finance Commission recommend करता है, क्या करता है, टैक्सेस का डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से होगा यूनियन और स्टेट्स के बीच में। और जो इंटर काउंसिल स्टेट है, ये तो मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ कि ये स्टेट्स के अंदर कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन के लिए है। नेक्स्ट बात करते हैं Planning Commission की। Planning Commission का पता ही है आपको कि अब तो खैर ये वर्किंग में नहीं है, नीति आयोग ने इसको रिप्लेस कर लिया है, नीति आयोग ने। एज you all know कि जब से मोदी गवर्नमेंट आई थी तो उन्होंने 2014 के 15 अगस्त के भाषण में बोल दिया था कि Planning Commission अब नीति आयोग रहेगा, तो 1 जनवरी 2015 से Planning Commission बदल के नीति आयोग बन गया था। और इसका काम क्या है नीति आयोग का भी, जो Planning Commission थी उनका काम यही था कि रिसोर्सेज को एलोकेट करना, क्योंकि जैसे देश आज़ाद हुआ था उस टाइम पर अंग्रेज़ों के द्वारा जितनी भी लूटपाट की गई थी उस टाइम हमारे पास रिसोर्सेज कम थे और उनका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करने के लिए Planning Commission जो था बनाया गया था first prime minister Jawaharlal Nehru के द्वारा। क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग के दौरान इसका कोई जिक्र नहीं है तो कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिखा भी नहीं हुआ, तो हम बोल सकते हैं कि Planning Commission एक एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, क्योंकि अगर कॉन्स्टिट्यूशन में इनके बारे में लिखा होता तो हम इसको कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बोलते हैं। तो ये फ़र्क होता है एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी और नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, या फिर हम एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बोल सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक स्टेटमेंट दी है कि in India taxes on transaction in stock exchange and future market are, यानी कि जो ट्रांजैक्शन के ऊपर टैक्स लगता है स्टॉक एक्सचेंज और फ्यूचर मार्केट के, वो यूनियन द्वारा लिए जाते हैं और कलेक्ट किए जाते हैं स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। तो पूछा हुआ है कि कौन सी स्टेटमेंट सही है। तो जैसे कि हमें पता है कि सेवन शेड्यूल जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है वो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर्स की बात करता है, यानी कि उसके अंदर तीन लिस्ट आती हैं, एक यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। और अंडर आर्टिकल 268 बताता है कि जो ऐसे टैक्सेस हैं, यानी कि जो स्टॉक एक्सचेंज पे टैक्स ट्रांजैक्शन, ट्रांजैक्शन पे टैक्स लगते हैं, ऐसे टैक्स जो है इम्पोज कौन करता है, यूनियन गवर्नमेंट करती है, लेकिन कलेक्ट और अप्रोप्रिएट कौन करता है जी, ये स्टेट करता है। तो ये बात दोनों बिल्कुल सही है, तो आंसर हो जाएगा option number C, both one and two. इसी के साथ साथ एक बात और, जैसे लास्ट वीडियो में भी क्वेश्चन आया था ये कि जो स्टैंप ड्यूटी जो और फाइनेंशियल गुड डील्स के हैं वो यूनियन गवर्नमेंट लगाती है और कलेक्ट और रेगुलेट कौन करता है, स्टेट गवर्नमेंट। इनके टैक्स लगाने का काम यूनियन का है, सेंटर का है, लेकिन कलेक्ट करने का काम होता है स्टेट का। नेक्स्ट बात कर रहा है, ये I S 2003 के अंदर पूछा गया है, Finance Commission के अंदर आया था और पूछा हुआ है कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। सबसे पहले तो ना यही ध्यान रखना है, कई बार हम जल्दबाजी में करेक्ट पूछा है या नॉट करेक्ट पूछा है, इस चीज़ के बारे में तो सोचते ही नहीं है, लेकिन फटाफट से हम शुरू हो जाते हैं कि हाँ आंसर ये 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 ये, बाद में पता लगता है कि हाँ यार पूछा कुछ और था, आंसर कुछ और दे दिया। यानी कि नॉलेज तो हर एक चीज़ की है, फिर भी नंबर नहीं मिल पाया, क्यों? जल्दबाजी की वजह से। तो ऑप्शन नंबर पहला बोल रहा है to allow the withdrawal of the money out of the consolidated fund of India, यानी कि जो Finance Commission है वो अलाउ करता है, यानी कि परमिशन देता है कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा विड्रॉ कर लिया जाए। तो ये स्टेटमेंट तो भाई साहब सुनने में ही गलत लग रही है। वो क्यों? क्योंकि ये बात हम लोग खुद जानते हैं कि इस चीज़ की अलो जो है पार्लियामेंट करता है, ना कि Finance Commission, यानी कि कंसोलिडेटेड फंड से पैसा निकाला जाए। तो फर्स्ट ऑप्शन तो जी गलत हो गया, तो फर्स्ट गलत हो गया, that mean जहाँ जहाँ पे वन है वो आप काट दो, यानी कि ये भी कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए और डी तो अब रेस में है ही नहीं। नेक्स्ट बात करते हैं to allocate among the state the shares of proceeds of tax, यानी कि स्टेट्स के अंदर जो टैक्स प्रोसीड्स रहने वाली हैं वो ये एलोकेट करता है। तो कहीं ना कहीं हम बोल सकते हैं कि यार ये चीज़ तो ये करता है, क्योंकि हम यही पढ़ रहे हैं ना कि ये काम क्या करता है, टैक्सेस का डिस्ट्रीब्यूशन करता है सेंटर और स्टेट में। तो ऑप्शन नंबर दो तो बिल्कुल सही बोलेंगे हम। फिर बात कर रहा है to consider application for grant in aid from state, ये ग्रांट्स के बारे में बात करता है ये भी, क्योंकि ना इसके बाद मैं आपको डिस्कस करता हूँ। चलो पहले ना हम वही देख लेते हैं।
Finance Commission जो अंडर आर्टिकल 280 आता है, ये रेकमेंड करता है distribution of taxes between union and state, ये तो बिल्कुल ही बात हम कर चुके हैं। फिर बात करता है to determine the principle which should govern the grant in aid of the revenue to the state, यानी कि क्या करता है कि ये Finance Commission ये भी करता है कि जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है वहाँ से क्या ग्रांट देनी चाहिए स्टेट्स को, इसके बारे में भी डिटरमाइन वही करता है। और यही पूछा गया था इसका to consider application for grant, यानी कि स्टेट को कितनी ग्रांट चाहिए है और कितनी अलो करनी है, मतलब कि जो उसका प्रिंसिपल है बेसिकली वो फोकस करता है Finance Commission पे ही, तो ये भी हम लोग कंसीडर कर सकते हैं। नेक्स्ट बात कर रहा है to supervise and report on the whether the union and state government are levying taxes in accordance with the budgetary provision, यानी कि जो बजट का प्रोविजन है उसके हिसाब से जो यूनियन और स्टेट हैं जो टैक्स लगा रहे हैं नहीं लगा पा रहे उसको सुपरवाइज करना। तो बेसिकली इसको सुपरवाइज करने का काम जो होता है वो होता है फाइनेंस मिनिस्ट्री का, यानी कि बजट के ऊपर Finance Commission का कोई हाथ नहीं होता है। तो इन सब अबव डिस्कशन से हम लोग बोल सकते हैं कि ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर है, यानी कि two and third is the right answer. चलिए अब जो बीच में छूट गया था थर्ड पॉइंट देख लेते हैं। To suggest the necessary measure to increase the consolidated fund of state for the development of panchayat in the state. अब देखो Finance Commission जो है इसके लिए भी नेसेसरी मेजर ले सकता है कि स्टेट के कंसोलिडेटेड फंड कैसे बढ़ाया जाए। देखो इधर फ़र्क है, मैंने मेंशन कर दिया, ये इंडिया का था ये स्टेट का है, ताकि पर्टिकुलर स्टेट के अंदर पंचायतों की डेवलपमेंट की जा सके। नेक्स्ट बात करता है any other matter refer to the commission by president. देखो किसी साउंड फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए अगर प्रेसिडेंट कोई मैटर रेफर करता है Finance Commission को तो उसके बारे में अपनी सलाह देना। तो बेसिकली ये चार जो है इनके बेसिक काम है। सबसे पहला काम ये है, और ग्रांट वाला भी और पंचायत वाला तो याद रखना ही रखना है। आप कॉपी पेन लेके बैठते तो हो ना, या फिर सुनते सुनते हो? भाई कॉपी पेन लेके बैठा करो, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स नोट कर लिया करो, सुनने से लंबे समय तक याद नहीं रहेगा। लंबे टाइम तक याद रखना है तो नोट्स बनाने पड़ेंगे और प्रॉपर टाइम पे रिवीजन भी करनी पड़ेगी। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, with the reference to the Finance Commission of India which of the following statement is correct. हालांकि हम स्टेटमेंट Finance Commission के सारे काम देख ही चुके हैं, तो स्टेटमेंट को हम इजीली जो है विड्रॉ कर सकते हैं। पहली बात कर रहा है it encourages the inflow of foreign capital for infrastructure development, यानी कि जो फॉरेन कैपिटल आएगी एफडीआई, तो उसको इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए लगाने के लिए बोलता है। सेकंड बात कर रहा है it facilitate the proper distribution of finance among public sector, यानी कि पीएसयू के बारे में भी बात कर रहे हैं ये। फिर बात कर रहा है it ensures transparency in financial administration, यानी कि जो फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन है उसके अंदर ट्रांसपेरेंसी, यानी कि लोगों को भी पता है कि Finance Commission कैसे काम कर रहा है, फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन कैसे काम कर रहा है, क्या लग रहा है, कहाँ क्या कम लग रहा है, यानी कि ट्रांसपेरेंसी है। तो क्या ये तीनों चीज़ें हमने पढ़ी हैं अभी? जी नहीं, हमने Finance Commission के बारे में ऐसा कुछ भी नहीं पढ़ा है। तो हम बोल सकते हैं कि option number D, none of the above statement is correct in this context. तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर हम बात करते हैं which one of the following is not a function of Finance Commission in India. इनमें से कौन सा Finance Commission का काम नहीं है? डेवोल्यूशन ऑफ इनकम टैक्स बिल्कुल करता है जी, डेवोल्यूशन ऑफ एक्साइज टैक्सेस बिल्कुल करता है। बाद में बात करते हैं award of grant in aid, ये तो बात हमने अभी देखा ही था। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये सब चीज़ें ना, इन सब चीज़ों पे जो है ये सेंटर कलेक्ट करती है ना, तो Finance Commission को ये हक है कि इनके बारे में डिस्ट्रीब्यूशन करे सेंटर और स्टेट का। लेकिन जो ट्रेड टैक्स होता है ना, ट्रेड टैक्स जो है इम्पोज भी सेंटर के द्वारा, स्टेट के द्वारा किया जाता है और कलेक्ट भी स्टेट के द्वारा। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो Finance Commission के सब्जेक्ट में नहीं आता है। That's why devolution of trade tax, option number D, is not a function of Finance Commission of India. ये भी यूपी PCS 2004 के अंदर पूछा गया। तो मैं नेक्स्ट क्वेश्चन जाने से पहले भी अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, क्योंकि अब आगे लेटेस्ट वीडियो आपको बहुत जल्दी मिलती रहेंगी। इसकी PDF आपको एज यूजुअल Telegram पे मिलेंगी। आपकी कोई क्वेरी है तो मुझे आप लोग पेज इंस्टाग्राम पे फॉलो कर कर, फेसबुक पे फॉलो कर कर पूछ सकते हैं। इन तीनों के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं। नेक्स्ट बात कर रहा है main agency to resolve the fiscal dispute. Fiscal dispute का मतलब क्या है? फिस्कल का मतलब है जो <clears throat> फाइनेंशियल से रिलेटेड डिस्प्यूट्स हैं सेंटर और स्टेट के, तो वो कौन करता है? तो ऑब्वियस ही बात है, हम Finance Commission के बारे में बात कर रहे हैं, तो Finance Commission जो है इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जब भी फाइनेंशियल डिस्प्यूट आते हैं सेंटर और स्टेट के बीच में, और ये फेयर डिस्ट्रीब्यूशन सजेस्ट करता है हमेशा ही। Option number C, Finance Commission. Next बात कर रहा है the provision regarding division of taxes between union and states. अब बात कर रहा है इमरजेंसी से रिलेट करके। मान लीजिए नेशनल इमरजेंसी लगी हुई है या फाइनेंशियल इमरजेंसी लगी हुई है। हालांकि फाइनेंशियल इमरजेंसी आज तक नहीं लगी है और ऐसे आसार लगे भी नहीं हैं अब तक कि ऐसा कुछ हो सकता है, और फ्यूचर में भी हम लोग होप करेंगे कि ऐसा ना हो।
तो नेशनल इमरजेंसी जो है मेन कंसर्न है। तो नेशनल इमरजेंसी जब भी लगती है वो हमें सबको पता है कि प्रेसिडेंट के ऑर्डर से लगती है, तो इनको जो है सस्पेंड भी किया जा सकता है Finance Commission को। जो प्रोविजन है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टैक्सेस का, यानी कि जो टैक्सेस के बारे में बताता है कि यूनियन, क्योंकि उस टाइम पे ना नेशनल इमरजेंसी लगी है, आपको पता ही है कि इमरजेंसी किन किन कारणों से लगती है, मैं लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ, नहीं देखा है तो डेफिनेटली जाके देखना। एक्सटर्नल एग्रेशन होता है, वॉर कंडीशन होती है, आर्म रिबेलियन हो जाता है, इन सब कंडीशन में नेशनल इमरजेंसी लग सकती है। तो उस टाइम पे टैक्सेस का डिस्ट्रीब्यूशन जब तक नेशनल इमरजेंसी लगी हुई है वो सस्पेंड किया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। अब एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए कि जो फाइनेंशियल इमरजेंसी है वो किस आर्टिकल के अंडर आती है, कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के बताइएगा। आप लोग ट्राई किया करो मैक्सिमम पार्टिसिपेशन देने का, देख के जस्ट छोड़ा मत करो। और अगर आप लोग इंडियन ज्योग्राफी भी देखना चाहते हैं तो ये भी मैं स्टार्ट कर चुका हूँ, यहाँ पे एक आपको आई बटन मिलेगा, वहाँ पे जाके देख सकते हैं, अदरवाइज मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूंगा। ज्योग्राफी भी काफ़ी अच्छे वे से समझाई और बेसिक नॉलेज के साथ, एमसीक्यू तो हम डिस्कस करते ही हैं। नेक्स्ट बात कर रहा है अब जो है करंट फिफ्टींथ Finance Commission चल रहा है, इनके पंद्रहवां, तो उसके चेयरमैन कौन है? तो उसके चेयरमैन है जी Nand Kishore Singh, option number B N K Singh. अब एक चार्ट लेके आऊँगा जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि आज तक पहला फर्स्ट कमीशन जो हुआ था और पंद्रहवां कौन कौन चेयरमैन बना और क्या क्या ऑपरेशनल ड्यूरेशन थी उनकी। आप चाहें तो उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर कॉपी पेन लेके बैठे हैं तो वेल एंड गुड है, आप इसको उतार भी सकते हैं। तो आपके सामने है जी, ये बात कर रहे हैं हम लोग फिफ्टींथ की एन के सिंह, इससे पहले थे why we Reddy, उससे पहले थे विजय केलकर, उसके बाद उससे पहले सी रंगराजन। तो ये आप देख सकते हैं, कई बार ना फर्स्ट कमीशन पूछ लिया जाता है कि फर्स्ट कमीशन के चेयरमैन कौन थे, तो वो थे के सी निगोय। नेक्स्ट बात कर रहा था Finance Commission consist of a chairman and, इनके Finance Commission के अंदर चेयरमैन के साथ साथ और कितने मेंबर होते हैं। तो जी एज पर कॉन्स्टिट्यूशन कमीशन जो है हर पाँच साल के लिए अपॉइंट होगा, इसके अंदर एक चेयरमैन और चार जो थे अदर मेंबर होंगे। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट बात कर रहा है when was the Planning Commission establish. हाँ, अगर आपको फाइव ईयर प्लान के बारे में पढ़ना है वो इकोनॉमिक्स में जिक्र होगा डिटेल के अंदर। हम अभी जस्ट सिर्फ बेसिक चीज़ों के बारे में बात करेंगे Planning Commission की कि कब इस्टेब्लिश हुआ था। तो ये इस्टेब्लिश हुआ था पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को हमारे first prime minister Jawaharlal Nehru ji के द्वारा। और नीति आयोग, जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को नीति आयोग शुरू हो गया था, यानी कि उसको रिप्लेस कर लिया था। तो आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन नंबर बी। ये मैं इधर चेंज करना भूल गया हूँ, इधर ऑप्शन नंबर बी ही आएगा। जब PDF मिलेगी मैं उसमें सही कर दूंगा इसको।
नेक्स्ट बात कर रहा है which of the following is extra constitutional body. ये भी मैंने आपको बताया था कि जिन चीज़ों का मेंशन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर नहीं होता और बाद में कोई रेजोल्यूशन पास करके बनाई होती है तो उसको हम एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बोलते हैं। तो finance commission extra constitutional body नहीं है क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में जिक्र है, इलेक्शन कमीशन का जिक्र है, इंटर स्टेट काउंसिल का जिक्र है, तो रहता एक ऑप्शन बची है, तो आंसर है नीति आयोग। कब बना था जी नीति आयोग? हाँ, फिलहाल हम ना Planning Commission के बारे में पढ़ रहे हैं यहाँ पे, Planning Commission के बारे में, क्योंकि नीति आयोग तो 2015 के अंदर आया था। तो जो नीति आयोग था वो एक कैबिनेट के रेजोल्यूशन से बना था जो 15 मार्च 1950 को आया था। और मेन फंक्शन क्या था कि पाँच साल का जो फाइव ईयर प्लान है उसको प्रिपेयर करना और स्टेट्स को एनुअल प्लान्स के लिए सजेस्ट करना। नेक्स्ट बात करते हैं which of the following is not correct about NITI Aayog. अब नीति आयोग के बारे में बात कर रहा है। It was set up to replace planning commission, ये बिल्कुल सही बात है जी। नेक्स्ट बात कर रहे हैं इट वाज सेटअप इन 2015 जनवरी, बिल्कुल सही है। Based on the principle of cooperative federalism, ये भी बिल्कुल सही है कि ये कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के बारे में बात करता है। लेकिन ये फुल टाइम चेयरमैन की बात जो है ना, हल्का सा इसमें डिफरेंस है। क्यों? क्योंकि जो उसकी चेयरमैन की सीट है ना वो एक्स ऑफिशियो है, एक्स ऑफिशियो दैट मीन्स जो देश का प्राइम मिनिस्टर होगा वही नीति आयोग का चेयरमैन होगा। तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि ये फुल टाइम चेयरमैन नहीं है इसके पास। और national institution for transforming India ये नीति आयोग की फुल फॉर्म है। नेक्स्ट बात कर रहा है एनडीसी के बारे में, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल किस चीज़ को रिलेट करती है? तो एनडीसी बना था 1952 के अंदर, ये भी एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है क्योंकि ये गवर्नमेंट के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से बना था। क्या करता था ये? इंश्योर करता था कि जो फाइव ईयर प्लान बनते हैं स्टेट उसके अंदर पार्टिसिपेट ज़रूर करे। जैसे <clears throat> पीएम उसके चेयरमैन थे Planning Commission के, उसी तरह से पीएम नेशनल एनडीसी के भी चेयरमैन है और इसके जो मेंबर हैं वो अदर स्टेट्स के सीएम रहेंगे। और जो Planning Commission का सेक्रेटरी होगा वो भी एनडीसी का सेक्रेटरी होगा। और ये क्या करती थी जी, मेन काम इसका था कि फाइव ईयर प्लान को अप्रूवल देना। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। और एनडीसी क्या करता था, बेसिकली स्टेट गवर्नमेंट और Planning Commission के अंदर एक कोऑर्डिनेटर का काम करता था। क्योंकि भाई जब सीएम ही, सारे स्टेट के सीएम ही इसके मेंबर हो जाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है कोऑर्डिनेशन तो अपने आप ही होगा। नेक्स्ट बात कर रहा है establishment of Lokpal and Lokayukta in India was recommended by. देखो आपने बेसिकली लोकपाल और लोकायुक्त के बारे में अभी सुनना शुरू किया होगा, लेकिन ये बहुत पुराने टाइम से चीज़ चल रही है। अभी हमने अन्ना हजारे का मूवमेंट देखा था, तब हमको थोड़ा बहुत लोकपाल के बारे में पता लगा था कि ट्रांसपेरेंसी आनी चाहिए, कि जो भी भ्रष्टाचार हुआ है, ब्लैक मनी हुई है, वो पता लगे एटलीस्ट कि कल्प्रिट कौन है। तो इसकी लड़ाई काफ़ी पहले से लड़ी जा रही है। लड़ाई इस सेंस में है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई है। तो जो हमारा फर्स्ट एडमिनिस्ट्रेटिव कमीशन हुआ था वो हुआ था 1966 के अंदर। यानी कि देख लो आप 1966 के अंदर ही लोकपाल के बारे में बात की जा रही थी। देखो, establishment of Lokpal and Lokayukta in India was recommended by first administration reform commission. Chairmanship किसकी थी? मोरारजी देसाई की थी। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। फिर बात कर रहा है कि फर्स्ट लोकपाल बिल कब लाया गया था। देखो वो कमेटी ने रिकमेंड किया था 1966 के अंदर। बिल कब लाया गया? ये लाया गया था जी 1968 के अंदर, ऑप्शन नंबर सी। ये हमारी फोर्थ लोकसभा थी। लेकिन आपको पता है कि कोई भी बिल अगर एक्ट बनता है तो वो लोकसभा से पास होगा, राज्यसभा से पास होगा, फिर राष्ट्रपति उस पर मोहर लगाएगा अपनी, यानी कि साइन देगा, स्वीकृति देगा, तब जाके वो एक्ट बनेगा। लेकिन ये राज्यसभा में पास नहीं हुआ था क्योंकि उस समय पर लोकसभा भी डिसॉल्व हो गई थी। ये सब मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि लोकसभा डिसॉल्व हो सकती है या राज्यसभा, ये सब भी डिस्कस कर चुका हूँ प्रीवियस पार्ट्स के अंदर, तभी कह रहा हूँ भाई पूरा कंटिन्यूस सीरीज में देखना। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी 1968। फिर बात कर रहे हैं इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो 2011 के अंदर लोकपाल बिल लाया गया था, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। देखो 1968 वाला तो देखो रिजेक्ट ही हो गया था क्योंकि लैप्स कर गया था बिल, फिर 2011 में लाया गया, इंट्रोड्यूस किया गया लोकसभा में 4 अगस्त 2011 को, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। नेक्स्ट बात कर रहा है was introduced by P Chidambaram, home minister जो थे। हालांकि जो इंट्रोड्यूस किया था ना ये जो मिनिस्टर ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर हैं वी नारायणा स्वामी, उन्होंने इसको जो था इंट्रोड्यूस किया था लोकसभा के अंदर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी गलत, बी से जी ऑप्शन नंबर ये गया, ये गया, ये गया। तो आंसर हमें तो वैसे हमें मिल चुका है 1, 3 एंड 4, ऑप्शन नंबर डी। बट फिर भी हम लोग इसके बारे में डिस्कस करेंगे क्योंकि बाद में ये स्टैंडिंग कमेटी को रेफर हो गया था, ये बात बिल्कुल सही है। और जो सिविल सोसाइटी के मेंबर थे उन्होंने इसको वीक भी टर्म किया था कि ये वीक है, इसके अंदर चेंजेस चाहिए। तो दैट मीन्स हम कह सकते हैं कि ऑप्शन नंबर डी इसका एकदम सटीक आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि which is the first state to establish the institution of Lokayukta. अब देखो ये बात तो क्लियर है कि जो लोकपाल है वो किसके लिए है, वो है सेंटर के लिए, यूनियन के लिए, और जो लोकायुक्त है वो होता है जी स्टेट के लिए। तो वो कौन सा स्टेट था जिसने सबसे पहले लोकायुक्त नियुक्त किया? इस क्वेश्चन का आंसर ना मैं नहीं दूंगा, आप लोग दोगे, कमेंट सेक्शन के अंदर लिख के बताइएगा। फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा, इसका आंसर भी दूंगा और साथ में कुछ और पहलू भी डिस्कस करूंगा। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, समझ आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि और जो लोग पढ़ रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, उनको भी हेल्प हो सके। तो लाइक करना ना भूलिएगा जी। तो thank you, thanks for watching. जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।